किसी भी व्यक्ति के हाथ में भाग्य रेखा और सूर्य रेखा दोनों पैरेलल चलती हों और वो बिल्कुल बढ़िया हो, कहीं कटी ना हो, तो ऐसी स्थिति पर ऐसा व्यक्ति कलेक्टर बनता है, डीएम बनता है, एसडीएम बनता है। ये मानिए उसकी जो ए ग्रेड की जॉब होती है वही उसको प्राप्त होती है। अब ये दोनों रेखाएं देख कैसे सकते हैं? अगर किसी भी व्यक्ति की भाग्य रेखा निकल करके शनि पर्वत तक पहुंच रही है और सूर्य रेखा निकल करके ठीक इस प्रकार हो रही है, तो निश्चित मानिए ऐसा व्यक्ति डीएम के नीचे रहेगा ही नहीं। और किसी कारण से अगर उसने सरकारी पद की इच्छा नहीं जाहिर की या सरकार के किसी पद को ज्वाइन नहीं करना चाहता, तो वो ऐसा व्यक्ति जिस पद में रहेगा वहाँ पर वो वहाँ की सबसे टॉप पोजीशन पर रहेगा, ऐसा हाथों में देखने को प्राप्त होता है।